आठवां अध्याय राजा सगर का चरित्र वर्णन। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, रोहिताश्व का पुत्र हरित था तथा हरित का पुत्र चंप था, जिसने चंपापुरी बसाई। राजा चंप का पुत्र सुदेव, उसका विजय, उसका भरुक पुत्र था। भरुक का पुत्र वृक तथा उसका पुत्र बाहुक था। राजा बाहुक का राज्य शत्रुओं ने छीन लिया, वह वन को चला गया। वृद्धावस्था के कारण उनकी मृत्यु हो गई, किंतु उसकी पत्नी के गर्भ होने के कारण उसे ऋषियों ने सती नहीं होने दिया। जब उस रानी की सौतों को उसके गर्भवती होने का पता चला, तब उन्होंने उसे विष दे दिया। उस विष का उस बालक पर कोई प्रभाव न हुआ। वह बालक सगर उत्पन्न हुआ, अर्थात विष सहित उत्पन्न हुआ। इसी कारण उसे सगर कहने लगे। राजा सगर जगत विख्यात चक्रवर्ती राजा थे। राजा सगर एक बार यज्ञ कर रहे थे। उनके सौवें यज्ञ की समाप्ति पर यज्ञ के घोड़े को इंद्र चुरा कर ले गया और कपिल मुनि के आश्रम के पीछे बांध आया। उसे भय था कि सौवें यज्ञ की समाप्ति पर सगर मेरा इंद्रासन ले लेंगे। यज्ञ पशु की चोरी होने से राजा सगर के आठ सहस्त्र पुत्रों को अति चिंता हुई। वे उस अश्व के रक्षक थे। जब उन्होंने बहुतेरा तलाश किया और कोई पता न चला, तब उन्होंने पृथ्वी को खोदना आरंभ किया। वे पृथ्वी खोदते खोदते पाताल लोक में समुद्र तट पर जा निकले। वहां कपिल मुनि का आश्रम था। वे नेत्र बंद किए तपस्या कर रहे थे। उनके आश्रम के पीछे वह यज्ञ पशु बंध रहा था। उसे देखते ही वे समझे कि हमारे अश्व का चोर यही मुनि है, इसी ने चुराकर अपने आश्रम में बांध लिया है। उन्हें अति क्रोध आया और कपिल मुनि को बुरा भला कहते हुए उनके आश्रम पर गए। ज्यों ही कपिल मुनि ने अपने नेत्र खोलकर उनकी ओर देखा, त्यों ही वे सब के सब उनकी तेज अग्नि से भस्म हो गए। उन्होंने अज्ञानवश मुनि का तिरस्कार किया था, इसी कारण उन्हें यह भयंकर फल प्राप्त हुआ। जब राजा सगर को अपने पुत्रों के भस्म होने का पता चला तो उन्हें महान कलेश हुआ। राजा सगर की दूसरी पत्नी केशिनी के गर्भ से असमंजस उत्पन्न हुए। असमंजस के पुत्र अंशुमान थे। अंशुमान पितामह सगर की बड़ी सेवा करते थे। असमंजस पूर्व जन्म के योगी होने के कारण पागलों की भांति रहते थे। वे नगर के बच्चों को समुद्र में डुबो देते, इसलिए राजा सगर ने रुष्ट होकर उन्हें नगर से बाहर निकाल दिया था। किंतु योगी असमंजस ने पुनः उन बच्चों को लाकर दे दिया। तब सबको अति आश्चर्य हुआ। असमंजस के पुत्र अंशुमान यज्ञ पशु को कपिल मुनि के आश्रम से लेने के लिए गए। उन्होंने कपिल मुनि की प्रार्थना की। उनकी प्रार्थना तथा स्तुति से प्रसन्न होकर कपिल देव ने वह अश्व दे दिया तथा कहा कि तुम्हारे इन चाचाओं की मुक्ति गंगा जी के जल से होगी, अन्य कोई उपाय नहीं है। अंशुमान प्रसन्न होकर वहां से अश्व लेकर यज्ञ में आ गए और राजा सगर का यज्ञ पूरा कराया। राजा सगर अंशुमान को राज देकर बंधन मुक्त हो गए तथा और्व ऋषि की कृपा से परम पद प्राप्त कर लिया।
नवा अध्याय भगीरथ चरित्र और गंगा अवतरण। श्री सुखदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, अंशुमान ने गंगा जी को पृथ्वी पर लाने के लिए घोर तप किया, किंतु उनकी मृत्यु पहले ही हो गई। अंशुमान के पुत्र दिलीप ने अपने पिता की भांति गंगा जी की तपस्या की, किंतु वे भी मृत्यु को प्राप्त हो गए और गंगा जी न आए। तत्पश्चात दिलीप के पुत्र राजा भगीरथ ने गंगा जी को लाने के लिए घोर तप किया। तब गंगा जी ने प्रसन्न होकर राजा भगीरथ को दर्शन दिया और वर देने के लिए कहा। तब भगीरथ ने हाथ जोड़कर कहा कि आप मृत्यु लोक में पधारें। गंगा जी ने कहा, हे राजन, जिस समय मैं स्वर्गलोक से पृथ्वी पर आऊंगी उस समय मेरे वेग को कौन सहन करेगा? आकाश से पृथ्वी पर गिरते ही मेरी तीव्र धारा पृथ्वी में समाकर रसातल को चली जाएगी। इस कारण मेरे वेग को सहन करने वाला होना चाहिए। दूसरे मेरे में पापी जन पाप धोएंगे, उन पापों को मैं कहाँ धोने जाऊंगी? राजा भगीरथ ने कहा, हे माता, जिन साधु पुरुषों ने अपने इस लोक और परलोक को त्याग कर निरंतर भगवान की आराधना की है, वे निष्पाप भक्तजन अपने शरीर स्पर्श से तुम्हारे पापों को नष्ट कर देंगे, क्योंकि उनके पापों को स्वयं भगवान नष्ट करते रहते हैं। भगवान रुद्रदेव तुम्हारे वेग को सहन करने में समर्थ हैं। ऐसा कहकर राजा भगीरथ ने भगवान रुद्र को प्रसन्न किया। तब भगवान रुद्र ने प्रसन्न होकर गंगा जी का वेग सहन करके उन्हें अपनी जटाओं में धारण कर लिया। तब राजा भगीरथ अपने द्रुतगामी रथ पर सवार होकर शंख बजाते हुए आगे आगे चलते थे और पीछे पीछे गंगा जी की धारा चलती थी। गंगा सागर के संगम पर पहुंचकर गंगा जी ने भगीरथ के पूर्वज जो ब्राह्मण के तिरस्कार के कारण भस्म हो गए थे, उनका उद्धार किया। वे स्वर्ग को चले गए। हे राजा परीक्षित, गंगा जी के एक बार के स्पर्श से राजा सगर के पुत्रों का उद्धार हो गया। जो नित्य प्रति गंगा जी का सेवन करते हैं उनका तो कहना ही क्या है। उन्हीं पुण्यात्मा राजा भगीरथ के पुत्र श्रुत थे, श्रुत के पुत्र नाभ थे, नाभ का पुत्र सिंधु द्वीप, उनका पुत्र अयुतायु, उसका पुत्र ऋतुपर्ण था, जो राजा नल का परम मित्र था, जिसने उन्हें जुआ की विद्या सिखाई थी तथा राजा नल ने उसे रथ चलाने की विद्या सिखाई थी। राजा ऋतुपर्ण का पुत्र सर्वकाम था, उसका पुत्र सुदास, उसका पुत्र सौदास, सौदास का ही दूसरा नाम कलमाशपाद था। कलमाशपाद की पत्नी मदयंती थी। वह वशिष्ठ जी के शाप से राक्षस हो गया था, तब निसंतान था। राजा परीक्षित ने कहा, हे भगवान, राजा कलमाशपाद को वशिष्ठ जी ने क्यों शाप दिया? श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, एक समय राजा सौदास आखेट के लिए गए। वहां उन्होंने एक राक्षस को मार डाला। राक्षस के भाई ने बदला लेने के लिए रसोइये को भेष बनाकर राजा को रसोइया बन गया। उसने राजा सौदास के गुरु वशिष्ठ को भोजन में मनुष्य का मांस रांध कर परोस दिया।
वशिष्ठ जी यह जानकर अति क्रोधित हुए कि राजा सौदास श्राप दिया कि तू राक्षस हो जा। जब गुरु को यह पता चला कि यह कार्य तो दुष्ट राक्षस का था, राजा का नहीं, तब उन्होंने श्राप का समय बारह वर्ष कर दिया। राजा कलमाशपाद राक्षस हो गए। उनका शरीर श्राप के कारण काला पड़ गया। राजा कलमाशपाद ने भी वशिष्ठ जी को श्राप देने के लिए हाथ में जल ले लिया, किंतु पत्नी मदयंती के समझाने से राजा ने ऐसा नहीं किया। उस जल को अपने पैरों पर छोड़ दिया, इसीलिए पैर अति काले पड़ गए। राजा कलमाशपाद ने वन में एक ब्राह्मण तथा ब्राह्मणी को विहार करते हुए ब्राह्मण को खा डाला। इस ब्राह्मणी ने राजा को श्राप दिया कि तू जब अपनी पत्नी से सहवास करेगा तब तेरी मृत्यु हो जाएगी। जब राजा कलमाशपाद को बारह वर्ष व्यतीत हो गए, उनकी राक्षसी प्रवृत्ति तो समाप्त हो गई, किंतु ब्राह्मणी के श्राप के कारण स्त्री से पुत्र उत्पन्न नहीं कर सकते थे। तब वशिष्ठ जी की कृपा से मदयंती ने गर्भाधान किया। वह गर्भ सात वर्ष तक पेट में रहा। तब वशिष्ठ जी ने रानी के पेट में पत्थर मारा और उस पत्थर की चोट से पुत्र उत्पन्न हुआ। उसका नाम अशम की चोट के कारण अश्मक। अश्मक के पुत्र का नाम मूलक था। वह क्षत्रिय वंश का मूल था। परशुराम जी ने सारी पृथ्वी को क्षत्रिय हीन कर दिया था। तब स्त्रियों ने उसे छिपा लिया था। इसी से क्षत्रिय वंश चला। मूलक के दशरथ हुआ। दशरथ के एडविड इनके विश्वसह पुत्र हुआ। विश्वसह का पुत्र खटवांग था। खटवांग राजा था जो चक्रवर्ती सम्राट था। राजा खटवांग ने देवताओं की सहायता से दैत्यों का वध किया। जब उनकी आयु केवल दो घड़ी रह गई तब राजा खटवांग ने सर्वस्व त्याग कर भगवान में अपनी आसक्ति लगा दी। इसके प्रभाव से उन्हें परम पद प्राप्त हुआ। दसवां अध्याय, भगवान श्री रामचंद्र जी का चरित्र वर्णन। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, खटवांग के पुत्र दीर्घबाहु हुए। उनके पुत्र राजा रघु हुए। राजा रघु के अज तथा अज के महाराज दशरथ हुए। रघु के अज तथा अज के महाराज दशरथ हुए। राजा दशरथ अयोध्या के राजा थे। उनकी तीन रानियां थीं, कौशल्या, सुमित्रा तथा कैकई। रानी कैकई के सबसे छोटी होने के कारण महाराज का उस पर विशेष प्रेम था। भगवान ने उन्हें अपने चार अंशों से राजा दशरथ के यहाँ अवतार ग्रहण किया। कौशल्या के गर्भ से रामचंद्र जी ने जन्म लिया, सुमित्रा के गर्भ से लक्ष्मण जी व शत्रुघ्न जी ने जन्म लिया तथा कैकई के गर्भ से भरत जी उत्पन्न हुए। इन चारों भ्राताओं में परस्पर बड़ा घनिष्ठ स्नेह था। क्यों न हो, वे सब एक ही श्री हरि के चार स्वरूप थे। भगवान राम की आज्ञा का पालन करना ही उनका मुख्य उद्देश्य था। भगवान राम तथा लक्ष्मण जी ने अपने बाल्यकाल में ही ताड़का नाम की राक्षसी तथा सुबाहु राक्षस को मार गिराया था। वह विश्वामित्र के यज्ञ में विघ्न पहुंचाया करते थे। मारीच को वायवास्त्र से दक्षिण समुद्र की ओर फेंक दिया था। उसी समय राजा जनक जो मिथिला के अधीश्वर थे, उन्होंने अपनी कन्या सीता का स्वयंवर किया। रामचंद्र जी व लक्ष्मण जी विश्वामित्र के साथ मिथिलापुरी में गए तथा वहां भगवान शंकर जी का विशाल दिव्य धनुष तोड़कर सीता को प्राप्त किया। राजा जनक के भाई की तीन कन्याएं और थीं।
उनका विवाह भी रामचंद्र के तीनों लघु भ्राता लक्ष्मण, भरत तथा शत्रुघ्न के साथ कर दिया। जब महाराज दशरथ अपनी सेना के साथ अपने पुत्रों का विवाह करके मिथिला से लौट रहे थे, मार्ग में सामने से महाबली परशुराम जी आधम के और बोले, हे दशरथ, भगवान शंकर का धनुष तोड़कर तेरे पुत्र ने बड़ा अहित किया है। तेरा पुत्र या तो मेरे इस धनुष को तोड़े अथवा मैं सबको अयोध्या जीवित न जाने दूंगा। मैंने 21 बार पृथ्वी को क्षत्रियहीन कर दिया है, अब भी मेरी बाहुओं में वही शक्ति विद्यमान है। इतना कहकर अपना धनुष श्री राम को दे दिया। रामचंद्र जी ने परशुराम के धनुष को एक क्षण में तोड़कर पृथ्वी पर फेंक दिया। तब तो परशुराम जी अति लज्जित हुए और रामचंद्र जी की बड़ाई करते हुए तपस्या के लिए महेंद्रगिरी चले गए। हे राजन, तत्पश्चात राजा दशरथ ने कैकेयी के वरदान देने के रूप में जो दो वचन दिए वह धरोहर रूप में रखे थे। कैकेयी ने दुर्बुद्धि दासी मंथरा के बहकाने पर भावीवश दोनों वर राजा से मांगे। एक यह कि रामचंद्र जी को चौदह वर्ष का वनवास तथा दूसरा यह कि भरत को राजगद्दी। राजा दशरथ यह अनहोनी बात सुनकर अति दुखी हुए। रामचंद्र ने पिता के वचन का पालन करने के लिए सीता तथा लक्ष्मण सहित वन को प्रस्थान किया। राजपाट तथा राजसी वस्त्राभूषणों से ममता त्याग दी। वे तो साक्षात भगवान थे ही, उन्हें ममता तो सता ही नहीं सकती थी। उधर महाराज दशरथ का पुत्र शोक में शरीरांत हो गया। तब भरत जी को ननिहाल से बुलाकर राजा अभिषेक के लिए कहा, किंतु भरत जी ने अस्वीकार कर दिया और रामचंद्र जी को वन से लौटाने के लिए पुरवासियों सहित वन में गए। किंतु रामचंद्र जी वन से न लौटे और उन्होंने अप, अपनी चरण पादुका देकर प्रजा का भार वहन करने की आज्ञा दे दी। भरत जी नंदग्राम में तपसी के वेश में रहकर भगवान श्री रामचंद्र की चरण पादुकाओं की सेवा करने लगे। पंचवटी नामक स्थान पर रामचंद्र पर्णकुटी बनाकर अपने भ्रात लक्ष्मण तथा सीता जी के साथ रहकर कंदमूल तथा फलों का सेवन करने लगे। वहां पर शूर्पणखा नाम की राक्षसी रहती थी। उसने कामासक्त होकर रामचंद्र के साथ विवाह करने की इच्छा की। तब रामचंद्र जी की आज्ञा से लक्ष्मण ने उसके नाक काट दिए। उसने खरदूषण, त्रिशिरा आदि राक्षसों से सहायता मांगी। तब चौदह हजार राक्षसों से अकेले रामचंद्र जी ने घोर संग्राम किया और उन्हें मारकर सुरपुर भेज दिया। वह राक्षसी अपने भाई रावण के पास लंका में गई और सीता के सौंदर्य का वर्णन करती हुई बोली, मैं उस सुंदरी को तुम्हारे लिए ला रही थी, इस अपराध में मेरे नाक कान राम लक्ष्मण नामक तपस्वियों ने काट लिए हैं। तब रावण क्रोधित होकर मारीची दैत्य को मृग बनाकर सीता को हरण कर लाया और उस सती साध्वी को अपनी भार्या बनाने का प्रयत्न करने लगा। जब रामचंद्र जी उस कपट वेशधारी मारीच को, जो हिरण बना हुआ था, मारकर अपनी कुटी के लिए लौटे तो मार्ग में लक्ष्मण जी को आते देखा। जब दोनों भाई कुटी पर पहुंचे तो वहां पर सीता को न पा अति व्याकुल हुए।
और सीता की खोज उस वन में करने लगे। उस कुटी से कुछ दूरी पर उन्हें एक वृद्ध जटायु नाम का गिद्ध पड़ा हुआ मिला। उस गिद्ध ने रामचंद्र जी से रावण नाम के राक्षस द्वारा सीता हरण तथा उसे छुड़ाने के लिए उस रावण से अपने युद्ध का संवाद सुनाया और बोला कि उसी रावण ने मेरी यह दशा की है। मैं केवल आपके दर्शन करने तथा यह दुखद संवाद सुनाने को ही जीवित हूँ। वह रावण समुद्र के किनारे दक्षिण की ओर लंका में रहता है। यह कहकर जटायु ने शरीर त्याग दिया। तब रामचंद्र जी ने अपने परम भक्त जटायु की अंत्येष्टि क्रिया की और आगे बढ़ गई। कुछ दूरी पर कवंद नाम के महादैत्य का संहार किया। फिर हनुमान जी की सहायता से सुग्रीव से मित्रता करके बाली नाम के वानर राजा का संहार किया और सुग्रीव की सहायता से असंख्य वानरों को दसों दिशाओं में भेजकर सीता जी की खोज कराई। तब हनुमान जी तथा अंगद आदि वानर सीता की खोज करके लाए और विशाल वानर सेना लेकर लंकापुरी पर आक्रमण कर दिया। जब समुद्र ने रामचंद्र जी की सेना को मार्ग नहीं दिया, तब उनके भूभ्रंग से ही समुद्र कांप उठा और उसमें रहने वाले सभी जलचर खौल उठे। तब समुद्र ने मनुष्य रूप धारण करके अपने ऊपर एक विशाल विशाल पुल बांधने की प्रार्थना की। राम ने ऐसा ही किया और नल नील वानरों की सहायता से सेतुबंध नाम का पुल लंका तक बांध दिया। तब उस पुल से सारी वानर सेना दूसरी ओर उतर गई और लंका को घेर लिया। वहां पर विभीषण की सहायता से कुंभकर्ण, मेघनाथ, ध्रुमाक्ष, कुंभ, निकुंभ, सुरातक, नारांतक, प्रशस्त, अहिरावण आदि समस्त राक्षसों सहित अभिमानी रावण को मार डाला। तब लंका का राज्य भक्तराज विभीषण को देकर राम जी सीता जी के साथ तथा अपने समस्त वानर सेना सहित पुष्पक विमान द्वारा चौदह वर्ष की अवधि समाप्त होने पर अयोध्या में आए। अयोध्या नगरवासियों ने अपने परम प्रिय महाराजाधिराज रामचंद्र जी को वन से लौटा देखकर बड़ी प्रसन्नता से इनका स्वागत व अगवानी की। भरत जी ने उनके चरणों में गिरकर उनकी पादुकाएं प्रदान की तथा गुरु वशिष्ठ जी की सहायता से रामचंद्र जी का राज्य तिलक किया। रामचंद्र जी अपनी माता तथा भाइयों सहित आनंद पूर्वक अयोध्या का राज्य करने लगे। ग्यारहवां अध्याय भगवान श्री रामचंद्र जी के शेष जीवन का वर्णन। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजा परीक्षित, भगवान श्री रामचंद्र जी ने गुरु वशिष्ठ जी की सहायता से अनेकों बड़े बड़े यज्ञ किए। उन्होंने सारी पृथ्वी को उन ब्राह्मणों को दान दे दिया, केवल अपने तथा सीता जी के पास पहनने के वस्त्र ही रह गए थे। किंतु आचार्य ने उन्हें पृथ्वी लौटा दी, क्योंकि उन्होंने स्वयं भगवान राम को अपना आराध्य देव तथा भगवान राम ने उन ब्राह्मणों को अपना इष्ट देव स्वीकार किया था। एक बार रामचंद्र जी अपनी प्रजा की दशा देखने के लिए गुप्त रूप से घूम रहे थे, तब उन्होंने यह अपवाद सुना। एक मनुष्य अपनी पत्नी से कह रहा था कि रे उल्टा, मैं राम की तरह से तुझे घर से निकली हुई को फिर घर में नहीं रख सकता हूँ। रामचंद्र जी ने यह अपवाद बहुतों के मुंह से सुना। तब लोक अपवाद के भय से उन्होंने अपनी पतिव्रता साध्वी पत्नी को त्याग दिया। सीता जी उस समय गर्भवती थीं। वे वाल्मीकि जी के आश्रम पर रहने लगी और वहीं पर लव कुश दो पुत्र एक साथ उत्पन्न हुए। वाल्मीकि जी ने उनका जाति कर्म संस्कार किया। लक्ष्मण जी के दो पुत्र थे, अंगद तथा चित्रकेतु। इसी प्रकार भरत जी के पुत्रों का नाम तक्ष तथा पुष्कल था। शत्रुघ्न के सुवाहु तथा श्रुतिसेन नाम के पुत्र थे। शत्रुघ्न जी ने मधुवन में मधु के पुत्र लवण राक्षस को मारकर मथुरा नगरी बसाई। सीता जी लवकुश को वाल्मीकि जी को सौंपकर पृथ्वी में समा गई। श्री रामचंद्र जी अपने शोक वेग को न रोक सके तथा सीता जी के पवित्र गुणों को बारंबार स्मरण करके अति दुखी हुए। जब सामर्थ्यवान पुरुषों की यह दशा है, ग्रह आसक्त पुरुषों की तो कही ही क्या जा सकती है। राम ने ब्रह्मचारी रहकर तेरह हजार वर्ष तक पृथ्वी का राज किया। श्री शुकदेव जी बोले, हे राजन, भगवान राम ने राज सिंहासन पर बैठने के बाद अपने भाइयों को दिग्विजय की आज्ञा दे दी और आप स्वयं अपने भक्तों को दर्शन देते हुए सेवकों के साथ पुरी की देखरेख करने लगी। उनके शासनकाल में अयोध्यापुरी लक्ष्मी, ऐश्वर्य तथा दिव्य वैभव से परिपूर्ण थी। जब वे नगर में घूमने को निकलते थे तब नगर निवासी उनके दर्शनों के लिए भेंट ले लेकर आ जाते थे और उन पर पुष्पों की वर्षा करते थे। भगवान राम इस प्रकार राम राज्य करके अपने लोक को भाइयों सहित चले गए।